तो दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज सेवेंथ ऑफ August है और आज ही के दिन नीरज चोपड़ा ने 2021 में टोक्यो ओलंपिक्स में भारत के लिए एथलेटिक्स में पहला गोल्ड मेडल लेके आए थे। ये सपना एक चालीस करोड़ भारतीयों का था। साथ ही साथ महान खिलाड़ी मिल्खा सिंह ने भी अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो भारत को चाहते हैं कि एथलेटिक्स में ओलंपिक्स में कोई एक मेडल मिले, जो कि नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल के फॉर्म में ला के दिया। तो काफ़ी हमारे लिए इंस्पिरेशनल और सेलिब्रेशन का मौका था और उसको याद रखना चाहिए। हिस्ट्री को याद रखना ज़रूरी है, लेकिन उसको सेलिब्रेट करना भी ज़रूरी है। तो आज का दिन नीरज चोपड़ा के नाम रहेगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल sports hunting में और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स टॉक्स विद दिवाकर। तो दोस्तों, कल था फोर्थ ऑफ August और कल हीरो Asian Champions Trophy में तीन मैच खेले गए, जिसमें पहला मैच खेला गया चाइना और कोरिया के बीच में और वो मैच एक एक से ड्रॉ रहा। तो ये मैच ड्रॉ रहने के कारण अब कोरिया जो टेबल में जहाँ ऊपर जाना चाहिए था अगर वो चाइना के खिलाफ जीतती, लेकिन अभी भी वो थर्ड पोजीशन पे ही है टेबल में स्टैंडिंग में। तो और नेक्स्ट मैच जो हुआ था वो पाकिस्तान और जापान के बीच में हुआ था और एक्सपेक्टेशंस थी कि जापान डोमिनेट करने के चांसेस थी पाकिस्तान को, लेकिन जापान और पाकिस्तान ने दो दो गोल से ड्रॉ मैच खेला और मैच काफ़ी टक्कर का रहा था। और अगर आपने देखा हो तो पता चला होगा कि काफ़ी बराबर सा मैच रहा, लेकिन फिर भी ठीक है काफ़ी हद तक देखा जाए। लेकिन अभी भी मैं कहूँगा कि जापान अभी भी टेबल में फोर्थ नंबर पे ही है और पाकिस्तान अभी फिफ्थ नंबर पे है, तो कोई चेंजेस खास नहीं हुए। और इसके बाद जो आपका सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट मैच था वो था आपका Malaysia वर्सेस India, जहाँ India ने सिंगल हैंडेडली मैच जीत लिया, Malaysia को मौका भी नहीं मिला कहीं पे और मैच काफ़ी हद तक एक तरफा ही रहा कहेंगे और 5-0 के जो मार्जिन से India ने मैच जीता। तो Malaysia के लिए दिक्कत की बात यह थी कि वो आ, हमारे गोलकीपर श्रीजेश के रहते दो तीन ही बार गोल पेनिट्रेशन कर पाई, लेकिन गोल कन्वर्ट नहीं कर पाई। तो हमारे डिफेंडर के लिए भी काफ़ी बड़ी बात है, अच्छी अच्छा गेम खेला उन्होंने। हालांकि जापान के खिलाफ जैसा खेला था, देख के लग तो नहीं आता कि ऐसा खेलेंगे, लेकिन वेरी गुड अगेन अच्छा कमबैक था। तो ये रहा कल के मैच के बारे में। और आप तो India और Malaysia के मैच को थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। तो पहला गोल जो किया था वो लोकल बॉय तमिलनाडु के कार्तिक सेल्वन ने किया था। एक लॉन्ग पास आया था उनको और उन्होंने अच्छे से कन्वर्ट किया उसको गोल में, तो काफ़ी अच्छी बात थी उनके लिए। और उसके बाद फिर सेकंड गोल जो हुआ उसके लिए हमको सेकंड गोल के लिए काफ़ी वेट करना पड़ा। हालांकि फिर जो सेकंड गोल हुआ उसमें भी एक दिक्कत ये थी कि हमारा जो पेनल्टी कॉर्नर अर्जित करने का रेट है वो तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन उसको कन्वर्ट करना गोल में वो काफ़ी लो है। और इसमें फिर यही हुआ कि जो सेकंड गोल हुआ था उसमें भी पेनल्टी कॉर्नर मिलता है, हालांकि हरमनप्रीत सिंह उसको कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं गोल में, फिर हार्दिक को रिबाउंड में वो गोल मारना पड़ता है। तो ये काफ़ी दिक्कत की बात चल रही है। हालांकि सेकंड गोल हो गया, उसके बाद फिर थर्ड गोल हुआ जो कि पेनल्टी कॉर्नर में ही किया हरमनप्रीत सिंह ने। फिर आ, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ मतलब कि रेट जो कन्वर्जन का है गोल तो कर रहे हैं, लेकिन कन्वर्जन का जो रेट है और वो काफ़ी लो है इस समय। फिर उसके बाद हमारे दो प्लेयर गुरजंत सिंह और आकाशदीप सिंह ने चौथा और पांचवा गोल किया और इसके साथ ही India ने 5-0 से Malaysia को बीट कर दिया। ये तो ये थी बात कल के मैच की। आज हम फिर तीन मैच खेले जाएंगे सेवेंथ ऑफ August को, और आज के मैच के बारे में एक बार बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आज 7 अगस्त है और आज के दिन में तीन मैच खेले जाएंगे। पहला मैच होगा जापान वर्सेस Malaysia. अगेन ये मैच काफ़ी टफ होगा Malaysia के लिए भी और जापान दोनों के लिए, क्योंकि जो भी हारेगा वो टेबल में अप डाउन के पोजीशन में रहेगा। जापान जीतती है तो जाहिर सी बात है जापान ऊपर मूव कर जाएगी, और Malaysia हारती है तो Malaysia जाहिर सी बात है नीचे आ जाएगी काफ़ी। तो हालांकि फोर जो पहले मैंने आपको बताया कि टॉप फोर टीम है वो क्वालिफाई कर जाएगी सेमीफाइनल के लिए, तो कोई मतलब अगर टॉप फोर में रहती है ये दोनों टीम तो कोई बड़ी बात नहीं इन दोनों के लिए। उसके बाद सेकेंड मैच जो है वो पाकिस्तान का मैच होगा चाइना के साथ। अगेन दोस्ती यारी इन लोग की बनी रहती है वैसे पॉलिटिक्स में, लेकिन यहाँ पे काफ़ी अच्छा टक्कर का मैच होगा क्योंकि चाइना की जो है वो इस समय ग्रुप में सबसे नीचे है और उसको वो सिर्फ अगर दो मैच भी तीन मैच भी जीत जाती है, बाकी जो बचे उसके मैच है दो मैच, तो उसके सहारे भी वो टॉप फोर में आ सकती है और जो कि उसको दिख रहा है चाइना को, तो चाइना कोशिश करेगी कि वो टॉप ग्रुप के टॉप फोर में आए। हालांकि पाकिस्तान के टॉप फोर में नहीं आती है तो उसके लिए भी चांस है कि वो जीत कर टॉप फोर में फिनिश करे और इस फिनिश के साथ फिर वो क्वालिफाई कर जाएगी सेमीफाइनल्स के लिए। तो यही सब है कि दोनों के बीच में काफ़ी टक्कर का मैच होगा और दोनों की पॉलिटिक्स की यारी गई भाड़ में मैच होगा काफ़ी टक्कर का। फिर इसके बाद बारी आती है थर्ड मैच की और सबसे इंपॉर्टेंट मैच जो साढ़े आठ बजे खेला जाएगा, इंडिया वर्सेस कोरिया। कोरिया ने कल तो ड्रॉ खेल लिया चाइना के साथ, तो काफ़ी कुछ मतलब वैसा लग रहा है कि जैसे बोल सकते हैं ना कि अनएक्सपेक्टेड था ये होना, लेकिन हो गया जो होना था, तो वो चाइना ने ड्रॉ खेल लिया। लेकिन कोरिया मैं आपको कहता हूँ कि एक नॉर्मल टीम नहीं है, वो India के साथ अच्छा मैच खेलेगी और India को काफ़ी अच्छा कंपटीशन मिलेगा। India को तैयार रहना चाहिए और India कोरिया को हमेशा से डोमिनेट करते हुए आई, आई है, तो यहाँ पे भी डोमिनेट करेगी नो डाउट, लेकिन फिर भी India को रेडी रहना चाहिए क्योंकि चैलेंजेस, क्योंकि हॉकी ऐसा गेम है जिसमें दिन पे दिन मैच चेंज होते जाते हैं। प्ले टीम जो कह सकते हैं उनके जो फॉर्म्स होते हैं सडनली चेंज होते हैं और सडनली मैच के हिसाब से जो क्राउड होता है उसका एक इम्पैक्ट पड़ता है। तो, तो यही है आज के वीडियो में। आप प्लीज़ साढ़े आठ बजे India का मैच देखिएगा और हो सके तो India के बाकी जो मैच है उनको भी देखिए और अपने प्लेयर्स को सपोर्ट करिए, अपनी टीम्स को सपोर्ट करिए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे वीडियो को लाइक करिए।